Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, यहाँ पे कुछ missing number का मैं प्रॉब्लम लेकर आया हूँ विद सॉल्यूशंस, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, हर एक लॉजिक को समझते हैं। तो पहला जो प्रॉब्लम है, देखिए five seventeen thirty seven sixty five ये नंबर आपको फाइंड करना है और यहाँ पे दिया है 145। तो इसको कैसे आप कर सकते हैं? तो यहाँ पे देखिए फाइव जो है, फाइव को आप कैसे लिख सकते हैं, टू स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। फाइव को आप लिख सकते हैं two square plus one. Similarly आप सेवनटीन को क्या लिख सकते हैं, सेवनटीन को लिख सकते हैं फोर स्क्वायर प्लस वन, तो देखिए सेवनटीन। सिमिलरली थर्टी सेवन को आप लिख सकते हैं six square plus one, that is equal to thirty seven. तो इसके बाद देखिए eight square plus one, that is equal to sixty five. तो टू फोर, आ, फिर आपका आ गया सिक्स, फिर आपका आ गया एट, तो उसके बाद नेचुरली आपका क्या आएगा, आपका आएगा टेन। तो टेन स्क्वायर प्लस वन अगर करेंगे that is equal to one zero one. तो यहाँ पे जो नंबर होगा that is one zero one. तो ये जो ऑप्शन है, ऑप्शन डी, ये आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट लॉजिक देखते हैं, nine eleven twenty thirty one, ये नंबर आपको फाइंड करना है और यहाँ पे दिया है एटी टू। तो लॉजिक क्या होगा, नाइन इलेवन, तो यहाँ पे अगर देखेंगे नाइन के साथ नेक्स्ट जो नंबर है उसका ऐड करेंगे तो ये तीसरा नंबर ट्वेंटी आपका आ रहा है। इलेवन के साथ ट्वेंटी ऐड करेंगे तो ये नंबर आ रहा है, ठीक है। तो लॉजिक आपको मिल गया। तो आप ट्वेंटी प्लस थर्टी वन करेंगे तो कितना आएगा, फिफ्टी वन। आप थर्टी, यहाँ पे अगर फिफ्टी वन है तो देखिए ये लॉजिक भी आपको मैच होना चाहिए। तो थर्टी वन प्लस फिफ्टी वन देखिए एट्टी टू आ रहा है। तो मैंने जो लॉजिक को यहाँ पे पकड़ा है एकदम बिल्कुल सही। तो यहाँ पे जो ऑप्शंस है, ऑप्शंस बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम है five sixteen forty nine one zero four, five sixteen forty nine one zero four ये नंबर फाइंड आउट करना है। तो देखिए अब क्या कर सकते हैं, फाइव और सिक्सटीन के बीच हम लोग डिफरेंस देखते हैं, इलेवन सिक्सटीन से फोर्टी नाइन करेंगे तो डिफरेंस आ गया थर्टी थ्री, फोर्टी नाइन से one zero four, one zero four करेंगे तो डिफरेंस आ गया फिफ्टी फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे जो नंबर आप देख रहे हैं इलेवन थर्टी थ्री फिफ्टी फाइव, मतलब क्या है eleven into one, eleven into three, eleven into five, तो नेक्स्ट नंबर जो होगा eleven into seven that is equal to seventy seven होना चाहिए। तो यहाँ पे सेवेंटी सेवन अगर आप डिफरेंस करते हैं तो वन जीरो फोर के साथ सेवेंटी वन अगर ऐड करेंगे तो अब कितना आ रहा है वन एट्टी वन। तो ये जो यहाँ पे कितना नंबर होगा वन एट्टी वन।
तो D option correct. Next question देखिए 165, 195, 255, 285 और यहाँ पे दिया है 345। ये नंबर आपको फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे 165 जो है, 165 कैसे आ रहा है, 15 इंटू इलेवन करेंगे तो आपका 165 आएगा। 195 कैसे आएंगे, वन, 195 आप ट्राई कीजिए, 15 का मल्टीपल कुछ है कि नहीं। तो 15 इंटू थर्टीन अगर आप करते हैं, 15 इंटू थर्टीन अगर आप करते हैं तो आपका 195 आ रहा है। तो सिमिलरली ये जो नंबर 255 इसका 15 के साथ मल्टीप्लाई करके कौन सा नंबर के साथ आया है, 15 इंटू सेवनटीन करेंगे तो 255 आ रहा है। सिमिलरली 285 जो है 15 के साथ कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करने से आता है, 15 इंटू नाइनटीन, ठीक है। तो उसके बाद क्या है, 15 इंटू नाइनटीन आप करेंगे, फिर आपका आएगा 15 इंटू ये जो नंबर आया है 345, 345 कैसा आया, 15 इंटू ट्वेंटी थ्री, उसके बाद 345 आपका आ गया है। लाइकवाइज आपको यहाँ पे 23 के बाद जो नेक्स्ट आपका प्राइम नंबर है, देखिए यहाँ पे प्राइम नंबर हो रहा है 11, 13, 17, 19, 23। नेक्स्ट प्राइम नंबर आपका है 29। तो नेचुरल आपका 15 के साथ मल्टीप्लाई अगर करते हैं तो आपका नंबर कितना आएगा, 435। तो यहाँ पे ऑप्शंस दिया है 435, तो यहाँ पे 435 होगा। So friends, hope you understand, uh, the missing number logic. Hope you like the video. And मैंने बहुत सारा वीडियो मेरे चैनल में भी अपलोड किया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। आप मेरे जो लोग मिस कर गए आप मेरे चैनल में जाके भी देख सकते हैं। Thank you for watching the video.